अगर आप भी इस तरह की एफेक्ट वाली वीडियो क्रेट करना चाहते हो तो मैं आपको बताता हूं आपको सबसे पहले एक एप्लिकेशन की जुरुत पड़ेगी जिसका नाम है कैपकड यह आपको प्ले स्टोर से असानी से मिल जाएगा इसको आपको ओपिन करना है कुछ इस तरह का इंटर फेस ऐगा इसको निव प्रजेक्ट वाले उप्शन पर आपको किलिक करना है उपर उपर प्लस वाले आइकन पर इस पर आप क्लिक करोगे तो आपकी वीडियों आ जाएगे जिस वीडियो का आपको यह वाली वीडियो एडिकर लेता हूं आपको एफेक्ट पर क्लिक करना है यहां पर सर्च करना है नियोन आपको जैसे सर्च करोगे तो यहां पर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे आपको यहाँ पर देख सकते हो आपको एक यहाँ पर नियोन वाला यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरीके का होगा देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपकी वीडियो हो जाएगी यहाँ पर इसको आपको बैक कर लेना है और यहां पर tell देने उसके बाद आपको फिर से वीडियो effect के लिए और यहां पर आपको cRAC 공 two लर यहाँ तो आपके सामने बहुत सारे डिया और अपर लेक्षों सब्सक्राइब कर दे यहांबस क्टिक करें और आपको फूल करेंगे कुछ तरीके से फूल करने के बाद यहां Truly तीर का निशान ऊपर मिलेगा, इस वीटियो का आपको save कर लेना है, तीर के निशान पर click करते हुए, आपकी वीडियो save होने लग जाएगी कुछ इस तरीके से, थोड़ा आपको wait करना है जब यापकी वीडियो सेव हो जाए उसके आगी की इडिटिंग मैं आपको बाद में बताता हूँ यह हमारी सेव हो रही है जिसे हम सेव होने देते हैं देखो यह सेव हो चुकी है उसके बाद आपको थोड़ा back आना है यहां पर गलिक करके आपको option मिलेगा overlay का देखो scroll करोगे overlay add overlay यहाँ पर click करोगे और जो आपने वीडियो अभी edit करके save की थी उसको आपको यहाँ पर select करना है और add करना है इसको आपको दोनों उंगलियों के मदद से full screen पर फैला लेना है कुछ इस तरीके से आपको बिल्कुली full screen कर देना है आगे पीछे नहीं करना है पूरी screen पर यह ओनी चाहिए ज्यादी आगे पीछे नहीं होनी चाहिए तो आपको सही से करना है ताकर हमारी editing सही हो तो यहाँ पर मैं भी problem हो रहा है तो आपको तो उसके बाद आपको blend option मिलेगा साइड में स्क्रोल करोगे तो यहां पर आपको बहुत सारे option मिल जाएंगे यहां पर आपको slide का option क्लिक करना है slide पर जैसे क्लिक करोगे यहां पर आप नीचे वाली line को आप मर्जी से adjust कर लोगे यहां पर आप 70 पर रख सकते हो यह आपके अच्छी रहेगी 80 पर रखो 80 पर रखो आप अपनी मर्जी से यहां पर adjust कर सकते हो आपका black effect यहां पर लग जाएगा देखो आप 80 पर भी रख सकते हो यहां पर बहुत बड़ी अलग रही है पुछ इस तरीके से आपका black effect जो है वह black effect के थी कुछ इस तरीके से आप black effect लगा सकते हो इस वीडियो को arrow वाले निशान पर क्लिक करके आप इसको save कर सकते हो वीडियो अच्छी लगी तो like वीडियो को कर देना और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर देना दोस्तों तो मिलते हैं किसी वीडियो में तो पत्ते के अलेग में लगला जान परन के ए्सक्राइब कर देना झाल व्या थे अल्पक लगा